हेलो दोस्तों, Hitachi C C fourteen S F ये ओल्ड मॉडल चौदह इंची कटिंग मशीन है। ये मशीन बहुत ही पुराना है। ये जो मशीन है, जिस बंदा ने ये मशीन लेके आया वो बोल रहा था ये मशीन 2012 का मशीन है। 2012 से मशीन चला रहा है, कभी ख़राब नहीं हुआ। तो देखिए वो कितना ज़्यादा ख़राब हो गया है, इसका बैरिंग जाम हो गया है, सामने वाला बैरिंग ख़राब है शायद, इसीलिए ये खोल नहीं पा रहा है। तो मशीन मैंने खोलने का जो वीडियो है मैंने काम कर रहा था, और भी काम थे, वो कैमरा ऑन कर नहीं पाए, तो मशीन ऐसे लॉक हो गया, खोल नहीं पाए। तो ये खोलने का जो भी तकलीफ़ होता है ना, हम सोचे आपको दिखाना चाहिए, तो इसलिए इस वीडियो को तैयार किया है। सामने वाला बैरिंग बहुत दिन से चल रहा है, तो इसलिए इसमें कुछ भी ख़राब नहीं होगा तो कोई इसको repair नहीं कराएगा। वो ख़राब हुआ है तभी इसको लेके आया है। तो इसका खोलने का जो तरीका है, जो भी तरीका था मैं अपना लिया, वो किसी जो भी ऐसे जो बैरिंग होता है ना, थोड़ा सा ठोकने से खोल जाता है। इस मशीन में ऐसे हो नहीं रहा है। तो इसके जो खोलने का तरीका है, मैं मैं इसको खोलने के जो अलग-अलग तरीका है वो उसमें अपनाते हैं। देखिए ऐसे कोई सामान से उसको ठोकेंगे, नाट कस लिए तो उसको जब भी इसको ठोकना है, ऊपर में दो लॉक होता है, लॉक नहीं, जहाँ पे नाट कसते हैं वो थोड़ा सा ऐसे ठोकने से टूट जाता है। मैं दो चार का भी तोड़ दिया था, वो वेल्डिंग करने के बाद फिर से ठीक किया है। तो देखो काम करते वक्त थोड़ा बहुत लापरवाही से हम ठोक देंगे ना, कुछ सामान को टूट जाएगा। एल्यूमिनियम का होता है, थोड़ा सा ठोकने से टूट जाएगा। ऐसे करके हम खोलने की कोशिश कर रहे हैं। जो भी तरीका है उसको सावधानी से हम खोलने की कोशिश करते हैं। जो भी तरीका होता है उसको हम अपनाने की कोशिश करते हैं। आपको भी पता है कुछ भी करके हमें खोलना है, बैरिंग को कैसे खोल सकते हैं। पहले जो भी काम करते थे ऐसे हाथों से इसको पकड़ के थोड़ा सा ठोकने से खोल जाता है, ऐसे हो नहीं रहा है। आपको पता चल रहा है कितना ज़्यादा सख्त है, बैरिंग इतना जाम हो गया है, खोल ही नहीं पा रहे हैं। तो मैंने सोचा छोटे हैमर लेके उसके ऊपर बड़े हैमर से उसको ठोकेंगे तो थोड़ा बहुत बाहर आ जाएगा। आप देख लीजिए कितना कोशिश कर रहे हैं, फिर भी नहीं निकल रहा है। तो छोटे हैमर छोड़ के मैं सोचा इसमें ऐसे सामान रख के उसके बाद उसमें ठोकेंगे। देखिए आपको देख के क्या पता चल रहा है, कितना ज़्यादा सख्त हो गया, फिर भी नहीं निकल रहा है। मैंने हर चीज़ ट्राई कर लिया, देखिए। उसके बाद सोचा है ऐसे करके भी हम ठोकेंगे तो फिर भी निकल जाएगा, फिर से नहीं हो रहा है। देखिए मेरे पास एक लड़का है, वो बोला भैया जहाँ से लॉक पकड़ते हैं ना वहाँ से आप ठोक के इसको खोल सकते हो। मेरे दिमाग में ये नहीं आ रहा था, तो बहुत सारे जो रहते हैं उसको भी दिमाग में कुछ ना कुछ आइडिया आते हैं, तो वो भी बात आपको सुनना चाहिए। तो मेरे से भी गलती होता है, तो जो छोटे होता है उसी से हम सोचते मेरे पास बहुत ज़्यादा नॉलेज होता है तो हम उसका बात नहीं सुनते, ऐसे नहीं है। तो आपके पास जो भी रहता है, नहीं जो काम करके कराने आते हैं उसके पास भी आइडिया हो सकते हैं। तो कुछ भी बातें बोलते हैं ना तो आप एक बार करके देखना, हो जाएगा तो बढ़िया रहेगा, आपका जो भी दिक्कत है कम हो जाएगा। तो ऐसे उसको भी सम्मान देना चाहिए। तो इसलिए हम जो मेरे को बताया था वो ये जो रॉड है, ये बाइक के जो लीवर होता है ना, गियर लीवर वही है। तो हम आपको ये चीज़ क्यों बताया, जो मेरे को मदद किए, जो काम सिखाया, उसको हम कभी छोटा नहीं करते। देखिए कितना बढ़िया से वो बाहर आ गया। देखिए बैरिंग जाम हो गया, इसी वजह से घूम नहीं रहा। तो ऐसे चलेगा तो जो गियर है ना, गियर में ग्रीस भी सूख गया है तो गियर ख़राब हो जाएगा। तो आपको देख के पता चल गया गियर ख़राब हो गया, इस गियर में ही कट गया और सैप के अंदर जो आर्मेचर के अंदर जो गियर है वो भी थोड़ा कट जाएगा। आर्मेचर को आपको ओपन करने के लिए आपको आर्मेचर को बाहर से ठोकना है गियर ओपन करने के बाद, तो गियर बॉक्स के अंदर तो उसमें क्यों नहीं खुलेगा, उसमें दो नाट दिया रहता है, बैरिंग को आपको खोलने के बाद दिखाएंगे। और एक चीज़, किसी ने इसको खोलने का कोशिश किया था, खोल नहीं पाए। आ, अंदर से जो नाट है उसको थोड़ा बहुत खोलने की कोशिश किए थे वो कुछ सामान से, तो इसीलिए वो लेके आया है।
देखिए आपको देख के पता चल रहा है कितना ज़्यादा सख्त है। तो इसको खोलने का जो तरीका है, तो देखो कंपनी ने जो पीछे नाट दिया है उसको खोलने के लिए सिस्टम यही दिया है। तो सैप को आप हैमर से ठोक के खोलना, ये तो खोलने का जो तरीका है गलत है, मेरे को गलत लगा, किसी को अच्छा लगा तो मुझे पता नहीं। तो सैप में आप ठोकोगे तो सैप ख़राब हो जाएगा, तो ऐसे करके ठोकेंगे तो ख़राब हो ही जाएगा। तो आपको जो भी होगा आपको दिखाएंगे। तो उसके बाद आपको एक चीज़, आपको इंडिगो राउटर जो राउटर है, आप उसको जो रिपेयरिंग वीडियो है वो देख लेना, आपको आपको पता होगा। उसमें आर्मेचर के फ़ैन के ऊपर दो छोटे छोटे छेद दिया गया है, उसी से आप स्क्रू ड्राइवर डालने के बाद आप नाट को बढ़िया से खोल पाओगे। इसमें ऐसा कुछ भी कंपनी ने नहीं किया है। तो ऐसा कंपनी नहीं किया मतलब बैरिंग बाहर आएगा, आपको ठोक के ही खोलना है। तो आर्मेचर जब भी ठोक के खोलो आर्मेचर ख़राब होगा। मेरे को देखो कुछ भी जो दिक्कत है ना, वो दिक्कत को हम फेस करते, खोज भी करके खोलना है, मतलब ठोक के खोलेंगे तो सैप बैंड भी हो सकता है, नहीं तो सैप ख़राब भी हो सकता है। देखिए हम कितना कोशिश कर रहे हैं तो इसका जो आर्मेचर है बाहर आ जाए। देखिए आप जितना भी इसमें हम कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मैं उसके बाद सोचा इसको आग से गर्म कर देंगे तो खोल जाएंगे। तो जो जो वेल्डिंग करते हैं, जैसे गैस वेल्डिंग का काम करते हैं, उसके पास लेके गया है मैंने। देखिए वो काम कर रहा था, उनको बोला थोड़ा सा हीट दे दीजिए। तो थोड़ा हीट देने से क्या होगा, लोहे और एल्यूमिनियम जो है ना वो गर्म होने से बड़ा हो जाएगा, तो बढ़िया से खोल पाएंगे। तो इसलिए उसके पास लेके गया। आप देखिए गैस जो काटिंग वेल्डिंग जो भी काम करता है वेल्डर है, उसी के पास लेके गया। वो धीरे धीरे करके एल्यूमिनियम में हीट दे रहा है। देखिए मैंने खोलने का वीडियो तो नहीं दे सकता, मैंने तीन लोगों ने मिलके इसको खोला है ठोक के। तो खोलने के बाद आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं। देखिए हम ठोक के खोले हैं। देखिए हीट देने से अभी भी गर्म है तो हम वहाँ से पकड़ नहीं पाएंगे, तो हाथ जल जाएगा। तो आपको दिखा दिया, आपको ठोक के ऐसे करके आप खोल सकते हो। देखिए बैरिंग कितना ज़्यादा हिल रहा है, साफ करने के बाद ऐसे लग रहा है, पहले घूम ही नहीं रहा था। साउंड देख लीजिए, बैरिंग ख़राब हो गया तो हमको उसको निकालना है। तो इसमें जंग लग गया, तो आपको जंग जंग को बढ़िया से साफ़ करना है। साफ़ नहीं करेंगे तो वो खोल नहीं पाएंगे।
आपको खोलने के लिए जो ऊपर का सैफ्ट है तो सैफ्ट को बढ़िया से साफ़ करना है। बढ़िया से साफ़ नहीं करोगे तो क्या होगा, आप पुलार से कुछ भी चीज़ से उसको जब भी खोलने की कोशिश करो बहुत ज़्यादा प्रेशर आएगा, खोलने में दिक्कत होगा, आपका पुलार भी ख़राब हो सकता है। तो बढ़िया से आप साफ़ कर लेना। साफ़ करने के बाद आप थोड़ा सा पेस्ट करने से वो ओपन हो जाएगा। मेरे पास हाइड्रोलिक है, हाइड्रोलिक पेस्ट से इसको खोलेंगे। मेरा हाइड्रोलिक पेस्ट का जो गैप है ना, ये जो बड़े बड़े गियर है उसमें आर पार नहीं हो पाएगा। तो हम क्या करेंगे, जो सेल होता है ना, लोहे का कुछ पाइप है, वो पाइप से इसको बैठाने के बाद इसको खोलेंगे। और एक चीज़, जो गैप है, देखो बैरिंग और गियर के अंदर जो गैप है उसमें हम पत्ती डाल नहीं सकते। जो भी पत्ती है मेरे पास थोड़ा मोटा है और पतला पत्ती से वो डालेंगे तो बैंड हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर रहते हैं। तो मेरे पास जो पुलार है, जो बड़े वाले लाल कलर का जो पुलार है, वो पुलार के अंदर इसको डाल लेंगे। पुलार से भी खोल जाता है कभी कभी। पुलार मेरा ख़राब हो गया तो हम उसको ख़राब नहीं करेंगे। मेरे पास हाइड्रोलिक पेस्ट मशीन है, तो कैसे करके हम उसको ओपन करते हैं वो भी आपको दिखा देते हैं। जो लोहे दिया गया है बहुत ही सख्त होता है, वो कुछ नहीं होता, उसको भी ज़्यादा प्रेशर आने से टूट जाएगा। तो आपको देखने के उसको काम करना है, ऐसे नहीं है उसको ज़्यादा प्रेशर आएगा तो टूटेगा नहीं। आपको पता चल जाएगा कितना पैसा देना है कितना देना नहीं है। देखिए बढ़िया से हम साफ़ कर लेते हैं। इसलिए मैं एक मशीन तैयार करेंगे, उसको खुद बनाएंगे, खुद डिज़ाइन करेंगे और उसके बाद हम बनाने के लिए जो तैयार कर उसको बोलेंगे ऐसा कुछ मशीन बना दो, मैं उसको प्रेशर जो है ना वो लॉक कर सकते हैं, जैसे मेरा चाहिए ऐसे हिसाब से उसको बांध सकते हैं। तो जितना भी प्रेशर हम देंगे वो प्रेशर लॉक हो जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो ऐसे कुछ मशीन हम तैयार करेंगे। तो तैयार करेंगे तो आपको दिखाएंगे, तैयार करना भी वीडियो दिखाएंगे और हो जाने के बाद काम कैसे करते हैं वो भी दिखाएंगे। देखिए बड़े से मैंने साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद देखिए जो मेरा लाल पुलार है उसी के अंदर इसको डाल लेंगे। देखिए गैप थोड़ा कम है, तो इतना गैप में जो पतली लोहे का पत्ती है वो डालेंगे तो बैंड हो सकता है। मेरे को, मेरे पास नहीं है, आप करके देखना, आपके पास होगा तो, नहीं तो मैं दूसरे कुछ वीडियो में आपको दिखाएंगे। मेरे, मैं जब भी इसको ओपन करता हूँ ऐसे करके ओपन करता हूँ, मेरे पुलार के ऊपर इसको डाल लेता हूँ। उसके बाद थोड़ा पकड़ने के बाद मैं हाइड्रोलिक पेस्ट मशीन से इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने का जो तरीका है आप देख लीजिए, नहीं तो आप पुलार के मदद से भी इसको ओपन कर सकते हो। अब पुलार के मदद से ओपन करने से क्या होगा, इसमें जो थ्रेड लगा हुआ ना बाहर आ जाता है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है।
देखिए सैफ्ट कितना ज़्यादा है, आप वो जो चीज़ है आपको अभी नहीं दिखाएंगे, बाद में दूसरे वीडियो में आपको दिखा देंगे। देखिए सैप कितना बाहर आ गया है, आपको जहाँ पे हम पकड़ते हैं रॉड है वो उसमें जो थ्रेड है उसमें फिटिंग नहीं होगा बढ़िया से। देखिए ऐसे करके हम, मैंने जो मेरा जहाँ पे जा ये उसमें सेटिंग होता है उसको थोड़ा नीचे कर लिए। देखिए आप नीचे दिखाई दे रहा है ना, ऐसे बड़े बड़े कुछ भी सामान नहीं देना है, छोटे सेप्ट उसके अंदर देंगे। देखिए बहुत पतले ऐसे कुछ जो मेरे काम के जोगान होते हैं जिसी में बैरिंग पेश करते हैं, ठोकते हैं, उसी को रॉड को यहाँ से डाल दिया। देखिए धीरे से पेश करेंगे वो खुल जाएगा। आपको जब भी ये काम करना हो आप धीरे धीरे करके इसको पेश करना, आपको टूट फूट जाएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा। देखिए धीरे धीरे करके वो नीचे जा रहा है, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? जो लोहे का ये है उसमें वो गियर नहीं अंदर जा पाएगा। देखिए मैंने जो स्पैंडल से जो बड़ा वाला बैरिंग है वो उसको निकाल लिया है। बैरिंग का साइज आप देख लीजिए कितना बड़ा है। कोई भी चौदह इंची कटिंग मशीन में इतना बड़ा बैरिंग कंपनी ने नहीं दिया। Hitachi कंपनी ने ये मशीन बहुत बढ़िया तैयार किया था। देखिए ऐसे छोटे छोटे दो नाट रहते हैं, कितना सख्त है देख लीजिए। इसका जो ऊपर वाला नाट है ना थोड़ा ख़राब हो गया, किसी ने उसको खोलने की कोशिश किए थे तो धीरे धीरे करके ठोक के सोचा नाट को धीरे करके खोल लेंगे, उसके बाद धीरे से सैप को आर्मेचर को ठोकने के बाद बाहर आ जाएगा। तो हम नाट को पैचकस से नहीं खोल रहा है, जो इम्पैक्ट है उसको ठोक के हम खोलने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए आपके पास इम्पैक्ट रहेगा तो आप बढ़िया से नाट को खोल पाओगे, नहीं तो नाट ख़राब हो जाएगा। तो आपको इम्पैक्ट से ही खोलना चाहिए। इम्पैक्ट का जो काम होता है ना बहुत बढ़िया होता है। वो हैमर से ठोकने से नाट थोड़ा घूमता है तो आगे पीछे कुछ भी होता है, उसमें बीट भी आप चेंज कर सकते हो, बहुत बढ़िया होता है। मेरा इम्पैक्ट जो है ना बहुत ज़्यादा दिन से मैं काम कर रहा हूँ, बहुत बढ़िया से चल रहा है। इसका प्राइस थोड़ा कम था, पाँच सौ रुपया। मैं पाँच छः साल से काम कर रहा हूँ, बहुत बढ़िया से काम कर रहा है। आप इम्पैक्ट अच्छे वाला ख़रीद लेना, बहुत बढ़िया से काम करेगा। आप जो भी नाट खोल नहीं पाते हो बढ़िया से खोल पाओगे। नाट को खोलने के बाद ऐसे बैरिंग नहीं निकलेगा, तो हमको ठोक के उसको खोलना है। देखिए देखिए कितना आपको ठोक के बढ़िया से उसको ठोक के उसको खोल पाओगे, नहीं तो खोल नहीं पाओगे। देखिए हम उसको दोनों हाथ से पकड़े थे तो वीडियो नहीं देखा पाए, तो खोल हाथों में मैं लेके आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये बैरिंग ठीक है, तो हम बैरिंग को आपको ओपन करके दिखाएंगे बैरिंग इतना बढ़िया क्यों है। देखिए कंपनी का बैरिंग है, इसमें कंपनी ने जो ये मशीन है बहुत ही बढ़िया कंपनी ने बनाया था। इसमें क्या किया कंपनी ने, जो अंदर वाला जहाँ पे बैरिंग का बॉल बैठता है वो रबर प्लास्टिक हड्डी एक प्लास्टिक से बना होता है, और इसमें लोहे रहता है तो ख़राब जल्दी हो जाता है। तो कंपनी ने जो भी बैरिंग दिया है बहुत बढ़िया बैरिंग दिया है, तो ऐसे बैरिंग देते हैं। अभी कंपनी में ऐसे नई बैरिंग देखने को आपको नहीं मिलेगा। पहले जो भी मशीन कंपनी ने तैयार करता बहुत बढ़िया तैयार करता था। तो पीछे वाला जो बैरिंग है वो भी हम निकाल लेंगे। तो आप पुलर से बैरिंग को ओपन कर लेना, ऐसे पुलर रहेगा तो आप बढ़िया से उसको ओपन कर पाओगे। देखिए आर्मेचर का अंदर जो बैरिंग लगता है उसका साइज है सिक्स डबल जीरो टू और पीछे वाला जो बैरिंग है सिक्स ट्रिपल जीरो। आगे वाला जो बैरिंग है बड़ा वाला बैरिंग उसका नंबर है सिक्स थ्री जीरो थ्री। देखिए ये आर्मेचर हम ठोक के खोले हैं तो आर्मेचर थोड़ा मुड़ गया है, तो ऐसे करके हम इसको फिटिंग नहीं कर पाएंगे। उसको क्या करेंगे, हम ग्राइंडर से उसको बढ़िया से साफ़ सफाई कर देंगे। तो ऐसे लॉक हो गया था और हैमर से ठोकने से बढ़िया से उसको बैरिंग से हम निकाल भी नहीं पा रहे थे, तो फिर भी हम ठोक के इसको खोले हैं। तो बढ़िया से उसको साफ़ सफाई करना पड़ेगा, नहीं तो आप उसको बढ़िया से फिटिंग नहीं कर पाओगे। ऐसे देखिए हम ठोक के खोला है उसमें बैंड भी हो सकता है, तो खोलने का जो तरीका है वो तो ठीक नहीं है। तो ऐसे करके देखो खोलने का जो तरीका जो सही लगा वो मेरे को खोलना है, तो थोड़ा बैंड भी हो जाएगा तो उसमें देखेंगे उसको मशीन बढ़िया से चलेगा तो साउंड आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, चला सकते हैं। मशीन में वाइब्रेट नहीं करेगा तो हम चला सकते हैं। साउंड में कोई कुछ भी नहीं है, बहुत दिन से चल रहा है, गियर भी ख़राब हो गया है। तो ऐसे जब भी होता है साउंड थोड़ा करते हैं तो चलाने के बाद ही पता चलेगा साउंड कितना ज़्यादा हो रहा है, क्या दिक्कत हो रहा है। सदा ज़्यादा साउंड करेंगे तो उसको हम चला नहीं पाएंगे, तो आर्मेचर को फेंकना पड़ेगा।
तो ये जो दिक्कत है वो दिक्कत को हम आपको फेस कर रहे हैं। आप खुद देखिए हम कैसे काम किए हैं। जो भी उसमें काम करने का जो भी तरीका था वो अपनाया, फिर भी नहीं खोला तो हम जो भी मेरे को ठीक लगा सावधानी से हम खोलने की कोशिश किए है। देखिए आर्मेचर बहुत पुराना है, बहुत दिन से चल रहा है। आर्मेचर भी गड्ढे हो गया, गियर से आपको देख के पता चल रहा है। देखिए आर्मेचर देखिए दस साल से चल रहा है, आर्मेचर कितना बढ़िया है, अभी भी चल रहा है। कंपनी वाला आर्मेचर, पहले जो आर्मेचर कंपनी देता था बहुत ही बढ़िया है, हर चीज़ आपको बढ़िया देखने को मिलेगा। देखिए आर्मेचर, देखिए इसका जो बैरिंग है वो भी बहुत बढ़िया, पीछे वाला बैरिंग कुछ नहीं हुआ है। पीछे वाला जो बैरिंग है उसका बैरिंग का साइज मैं ठीक से देखा नहीं हूँ, फिर भी मेरे को देख के जो लग रहा है उसका साइज सिक्स डबल ज़ीरो थ्री ऐसे कुछ होगा। देखिए मैं मार्केट से दो नया बैरिंग खरीद के लेके आया हूँ, दो बैरिंग ठीक था। देखिए जो सिक्स थ्री ज़ीरो सिक्स जो बैरिंग है वो चार सौ साठ रुपये लिया है, आज जो सिक्स ज़ीरो ज़ीरो बैरिंग है वो एक सौ बीस रुपये लिया है। मैं मार्केट से ख़रीद के लेके आया हूँ, दुकान का नाम नहीं देखा सकता तो इसलिए मैं हाथों से ढक के रखे थे। देखिए ये एस्केप कंपनी बैरिंग मैं मांगा था, एस्केप कंपनी का बैरिंग उसके पास नहीं था तो उसने एनबीसी कंपनी का बैरिंग दिया है। एनबीसी कंपनी बैरिंग भी बहुत बढ़िया होता है। तीनों बैरिंग आप इसमें यूज़ कर सकते हो जो टू आर एस बैरिंग होता है। देखिए ये बैरिंग कंपनी का तरफ से, कंपनी का बैरिंग बहुत ही बढ़िया है, उसमें ख़राब नहीं हुआ। ये भी हम चेंज कर देते हैं, वो मिला नहीं, इस वजह से पुराना बैरिंग को हमने साफ़ सफाई करने के बाद फिटिंग कर देंगे। पीछे वाला बैरिंग बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया और आगे वाला बैरिंग बहुत ज़्यादा साउंड दे रहा है, वो थोड़ा भी प्ले भी हो गया है, तो इसलिए हम नया बैरिंग उसमें फिट कर देंगे। तो ये जो बैरिंग है उसको हम जो उसका टू आर एस जेड है तो जेड को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद उसमें बढ़िया से ग्रीस करने के बाद हम फिटिंग कर लेंगे। ओपन करने के लिए मेरे पास एक सामान रहता था, वो जो सर्जिकल ब्लेड है वो ही हम ढूंढ रहे हैं, वो मिल गया है। तो आपको उसको ओपन करने के लिए नुकीले कुछ चाहिए, बहुत ही पतले हो, नहीं तो आपका रबर ख़राब हो जाएगा, तो ग्रीस बाहर निकल जाएगा। तो इसलिए उसको बढ़िया से उसको ओपन करना है। आपके पास सर्जिकल ब्लेड होगा तो बढ़िया से उसको ओपन कर पाओगे। ये सैनिटाइज़र है, सैनिटाइज़र से हम बैरिंग को थोड़ा फ्री कर लेंगे। हम केरोसिन नहीं डालते, केरोसिन डालने से बैरिंग ख़राब हो जाता है और ज़्यादा प्ले करने लगता है। तो हम सैनिटाइज़र से बढ़िया से उसको प्ले करने की कोशिश करेंगे। तो उसके बाद हम उसमें ग्रीसिंग कर लेंगे। ग्रीसिंग करने के बाद कैप फिटिंग कर लेंगे।
आप सर्जिकल ब्लेड से आपको कैप को ओपन करोगे ना, ग्यारह नंबर उसका साइज़ होता है तो उसमें आपको ऊपर उठाने के बाद उसमें कुछ भी नहीं होगा तो ग्रीस बाहर नहीं आएगा। आप दूसरे कुछ चीज़ से उसको ओपन करोगे तो रबर ख़राब हो जाएगा और ग्रीस बाहर आ गया। तो आपको वो चीज़ से आपको यूज़ करना है। मैं बहुत सारी चीज़ से उसको ओपन किया हूँ, वो बैरिंग ख़राब हो जाता था, इसी से ओपन करने के बाद कुछ भी नहीं होता। तो आप सर्जिकल ब्लेड उसका नंबर जो है ना ग्यारह नंबर, उसको आप यूज़ कर सकते हो। देखिए ग्रीस डालने के बाद हाथों से ऐसे घुमा के उसको बढ़िया से हम सेटिंग कर लेते हैं। उसके बाद हम पहले क्या करते हैं, कंपनी ने जैसे फिटिंग किया था ऐसे ही फिटिंग करेंगे। थोड़ा डेंडाइट डाल लेंगे बाहर की ओर, बढ़िया से चिपक रहा है, बैरिंग जल्दी ना खोल पाए। देखिए बहुत दिन से खोला नहीं इसलिए ज़्यादा टाइट हो गया है, और उसको बाद में खोलने की कोशिश करेगा बढ़िया से खोल पाएगा। दस साल से मशीन चल रहा है, दस साल से चल रहा है तो इसलिए इसका ज़्यादा जाम हो गया। बीच में एक बार खोल के उसको बढ़िया से साफ़ सफाई कर लेता है, बैरिंग आपको ग्रीसिंग व्रीसिंग कर लेते तो ऐसे दिक्कत नहीं होता। आपको मेंटेनेंस करना चाहिए, मेंटेनेंस नहीं किया उसमें ग्रीस सूख गया था, ग्रीस सूखने से क्या हुआ है उसको जो गियर है वो ख़राब हो गया। तो आप कुछ भी मशीन जब भी चलाते हो उसको ग्रीसिंग करना ज़रूरी होता है। आप आपको चलने के बाद पता चल जाएगा मशीन में साउंड ज़्यादा करेगा तो आपको बढ़िया से ग्रीसिंग करना है, नहीं ऐसे आपको चलाएंगे तो मशीन ख़राब हो जाएगा। ऐसे ग्रीसिंग करोगे तो मशीन और भी ज़्यादा दिन चलता, नहीं तो इसका भी गियर ख़राब हो गया है, इसमें साउंड शायद लगेगा, साउंड थोड़ा ज़्यादा करेगा, पता नहीं है, तो चला रखने के बाद ये पता चलेगा। तो हम फिटिंग करने के बाद आपको चला के दिखाएंगे। नट को कसने के बाद हम आर्मेचर को फिटिंग करेंगे। आर्मेचर को लकड़ी से ठोक के हम फिटिंग करेंगे। देखिए धीरे से इसको ठोक के हम फिटिंग कर रहे हैं। उसको और ठोकना है, वो लकड़ी से ठोक के अंदर नहीं जाएगा। तो हम कुछ सैप ढूंढ रहे हैं जो सैप के अंदर चला जाए, ये अंदर जा नहीं रहा है, बहुत ही छोटे हैं। तो हमको सही सामान ढूंढना है, नहीं तो उसका सैप ख़राब हो जाएगा। तो हमें तो ऐसे नहीं पता चलेगा, हमको उसमें डालने के बाद ही पता चलेगा कौन सा सैप उसमें हम यूज़ कर सकते हैं।
देखिए छोटे से सैप है, ये अंदर चला गया तो हम इसको हैमर से ठोक के इसको अंदर डालेंगे। देखिए तो ऊपर का जो सैफ्ट है वो ख़राब नहीं होगा। वो उतने क्या गलती करता है, उसमें आर्मेचर जब भी फिटिंग करता है लोहे का, उसके ऊपर ही ठोक देते हैं। तो क्या होगा, वो जो बैरिंग जहाँ पे फिटिंग होता है ना, वो थोड़ा मोटा हो जाएगा। फिर उसको क्या करेंगे, फाइल से सफाई करने के बाद फिटिंग करेंगे। हम गलती करते हैं, हम गलती करने से उसका सामान ख़राब हो जाता है। तो आपको वो भी चीज़ नहीं करना है, आपको सही जो काम करने का तरीका है उसको सीखना है, नहीं तो आपको पता करना है तभी उसको काम कर पाओगे। नहीं तो क्या होगा, आप तो करके छोड़ देंगे, जिसका मशीन है वो ख़राब हो जाएगा। आप तो कुछ भी करके उसका मशीन को repair करके छोड़ देंगे, आप सैप को तोड़ देंगे, उसके बाद आप ग्राइंडर से हो, फाइल से हो, कुछ भी करके उसको बढ़िया से साफ़ कर देंगे। बैरिंग फिटिंग होने के बाद वो पहले जैसा नहीं रहेगा। उसका जो बैरिंग का जो क्या होता है बैलेंस है ना, वो आप ख़राब कर दिया। तो आपको बढ़िया से वो भी फिटिंग करना है। आप ऐसे बैरिंग देखिए, हम बैरिंग फिटिंग करेंगे कुछ भी नहीं होगा। पहले जैसे बैरिंग फिटिंग होता था ऐसे ही फिटिंग होगा। मैं तो उसमें उसमें पैसा नहीं दिया, उसका बाहर का जो सैप के बाहर में जो यहाँ पे बैरिंग लॉक लॉक हो जाता है ना, वहाँ पे जाके हमें ठोक के उसको सेटिंग किया है। देखिए बढ़िया से वो फिट हो गया है। आपको हर काम को बढ़िया से करना है, ऐसे नहीं है आप कुछ भी करके इसको फिटिंग कर दो। करने के बाद हम बॉडी को फिटिंग कर लेंगे, उसके बाद गियर को फिटिंग करके आपको चला के दिखाएंगे। देखिए इसमें जो लॉक है ना वो गुम कर दिया है और उसका साइड का जो ये सिस्टम भी है वो तोड़ दिया है। तो बहुत दिन से चल रहा है, तो इसके क्या करते हैं, कुछ भी सामान उसमें अंदर डाल देते हैं तब उसको खोल पाते हैं। बॉडी में चार नट और फाइबर हैंडल में तीन नट उसमें फिटिंग होता है। ये मशीन बहुत ही बढ़िया है, जिसके पास है उसको पता है, बहुत ही ज़्यादा हेवी है। आप जो भी चौदह इंची कटिंग मशीन है उसके जो सामने वाला बैरिंग, इतना बड़ा बैरिंग आपको कोई भी मशीन में देखने को नहीं मिलेगा। तो मशीन से आपको पता चल गया मशीन कितना कंपनी ने बढ़िया तैयार किया है। कंपनी ने इसको क्यों बंद कर दिया, मशीन ख़राब ही नहीं होता। आप सोच लो, एक मशीन 2012 में ख़रीदा था, अभी 2022 चल रहा है, वो ख़राब ही नहीं, अभी भी वो उसका आर्मेचर चल रहा है, तो कंपनी में तो लॉस होगा ना। तो इसी वजह से कंपनी ने क्या किया, वो मशीन को बंद कर दिया। कंपनी ने बंद करने का जो रीज़न है बढ़िया है, तो कंपनी का तरफ से है। तो बॉस कंपनी ने ऐसे कभी नहीं किया, डिओल्ड कंपनी ने नहीं किया। उसका बॉस कंपनी का जो ओल्ड मॉडल है अभी भी चल रहा है, ऐसे नहीं है बंद कर दिया, नया मॉडल भी लॉन्च कर दिया। तो कंपनी को ये मशीन रखना चाहिए। प्राइस थोड़ा ज़्यादा कर दो, जितना है उससे ज़्यादा कर दो। मतलब अभी तो आठ में बेच रहा है, आठ दस कुछ भी, बारह चौदह कर दो तभी भी वो मशीन खरीदेगा। इतना बढ़िया मशीन था। बीस भी कर देगा तब खरीदेगा, क्यों उसका मशीन एक बार खरीद लेंगे तो ख़राब नहीं होगा ना।
कंपनी ने मशीन बंद कर दिया। तो बंद करने के बाद क्या किया, दूसरे मशीन लॉन्च कर दिया, वो इतना ज़्यादा नहीं चलते। देखो डिओल कंपनी, बॉस कंपनी का आपको ऐसे मॉडल नहीं दिख रहा, बंद कर दिया ऐसे मॉडल नहीं होगा, मैं आपको मिलेगा। बॉस कंपनी का कुछ भी मॉडल ले लो, अभी भी मार्केट में मिल रहा है, बंद नहीं किया कंपनी ने। देखो कंपनी ने मशीन तो बहुत बढ़िया बनाया था, उसका जो भी प्रोडक्ट, जो भी पेयर पास, जो भी उसमें टेक्नोलॉजी यूज़ किया कंपनी ने बहुत ही बढ़िया किया है। और एक चीज़ देखिए, जहाँ पे ब्लेड फिटिंग होता है उसमें जो लोहे का जो सैफ्ट है ना, स्पैंडल है, स्पैंडल में आपको सैफ्ट में पूरा जो क्या होता है व्हील होता है उसका होल उसमें फिट होगा। नहीं तो अभी क्या किया, वो पतला कर दिया, उसके ऊपर एक लोहे का गोल क्या होता है छोटे सॉकेट होता है वो फिटिंग कीजिए, उसके बाद आपको जो पत्ते वो फिटिंग है, हर चीज़ आपको लाइट दिखाई देगा। तो इसमें ऐसे कुछ भी चीज़ आपको दिखाई नहीं देगा। ड्यूअल कंपनी भी ऐसे लाइट आपको दिखाई नहीं देगा, वो भी बहुत सख्त, बहुत पावरफुल बनाते हैं। बॉस कंपनी का बहुत ओल्ड मॉडल है, उसमें भी आपको ऐसे देखने को मिलेगा। अभी जो भी मशीन निकाल रहा है वो लाइट कर रहा है। लाइट करने से क्या होता है, जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा, जल्दी जल्दी लोग मशीन खरीदेंगे, कंपनी का फ़ायदा मिलेगा। कंपनी का तो फ़ायदा होता है, तो जो खरीदता है उसको भी दिक्कत बढ़ जाता है, ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी ख़राब होगा तो काम नहीं होगा। बढ़िया से repair भी करेंगे तो repair करने वाला तो आपको यूट्यूब में देख लेना, आपको मशीन फिटिंग कैसे कर रहा है, बैरिंग प्लेस ख़राब हो गया उसको कुछ दिक्कत नहीं है, बैरिंग लेके आएगा तुरंत उसमें डाल देगा। तो ऐसे बैरिंग फिटिंग होगा तो आपको पता है कैसा होगा, आर्मेचर फील्ड के साथ घिसता रहेगा, उसमें क्या होगा, हीट होगा, उसके बाद वो फिटिंग करने के बाद कुछ भी होगा उसको कुछ दिक्कत नहीं है। बढ़िया से फिटिंग हो गया मतलब फिटिंग हो गया, उसमें कुछ भी दिक्कत ऐसे ही होते हैं चला लो, ऐसे नहीं होता दोस्त, आप बढ़िया से काम करो ना, हम तो आपको काम दिखा रहे हैं, मेरे काम में कुछ भी आपको ऐसे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, बढ़िया से हम काम करते हैं। तो क्या हम देखो किसी को छोटा बड़ा नहीं करते, आपको जो काम करते हो ना उसको बढ़िया से करो। मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, आप सही करो, जो जिसको काम करके देखते हो उसको तकलीफ मिलता है, बहुत ज़्यादा तकलीफ होता है, जो उसको तकलीफ को आपको सही से करो, इसीलिए हम इसको वीडियो दिखा रहे हैं। नहीं तो आपको लगेगा ऐसे काम नहीं होता, हम काम के आपको करके दिखाते हैं ना, काम कैसे होता है, कैसे किया जाता है, आप सही से सीख लो, उसके बाद काम करके दो। आप जिसको काम करके दे रहे हो उसको तकलीफ, आप उसको बाहर में काम करने गया आपका मशीन लेके, वो जल्दी ख़राब हो जाए, उसका जो जो काम करने गया उसका उस दिन वो बेकार हो गया। कितना लोगों का जो काम करेंगे तो तब पैसा मिलेगा, काम नहीं करेंगे तो पैसा नहीं मिलेगा। क्या होगा उसका दिक्कत क्या होगा आपको पता है? एक मशीन लेके कहाँ पे काम करने गया है, उसका मशीन ख़राब हो गया, दस बीस लोग बैठ जाएगा, तब क्या होगा? आप उस चीज़ को एक बार सोचना दिल से, उसके बाद आप मशीन को तैयार करके छोड़ना।
कभी उसका दुख को भी आप शेयर करोगे ना, आपको पता चल जाएगा उसके में कितना दुख भरा रहता है। किसी का मशीन एक लेके गया, उसका सामान ख़राब हो गया, आपको तो कुछ भी नहीं जाएगा। उसका अंदर का जो दर्द होता है, कभी भी फीलिंग्स करके देखना तो आपको पता चलेगा उसमें कितना दर्द होता है। आप मशीन काम कर दिया, पैसा ले लिया, छोड़ दिया, वो मशीन कितना दिन चल रहा है, कब ख़राब हो रहा है, आप ऐसे सोच के मशीन फिटिंग करना, बढ़िया से मशीन फिटिंग करना, बहुत बढ़िया चलेगा। मैं ऐसे सोच के ही काम करता हूँ, हर काम मेरा ऐसे ही होता है कि उसका जो दर्द होता है ना, उसको मुझे नहीं लेना है। बढ़िया से काम करेंगे तो बढ़िया से चलेगा, कुछ भी नहीं होगा। देखिए उसको जो बैरिंग ठोकने का जो तरीका है, आप उसको देख लीजिए। हम ऐसे कुछ भी काम नहीं करेंगे जो गलत होता है। बाहर में नहीं ठोकना है, अंदर से ठोकना है। आप बैरिंग के जो अंदर का हिस्सा है उसमें आपको कुछ भी सामान डाल के देखना है, बढ़िया से अंदर बाहर हो रहा है। उसके बाद बैरिंग का जो इन कॉलर है उसके ऊपर ठोक के आपको बैठाना है। हम उसको हम तो हाइड्रोलिक पेस्ट से भी बैठा सकते थे, हर किसी के पास ऐसे नहीं होते हैं, तो हैमर से हम उसको ठोक के बैठा रहे हैं। नीचे लकड़ी में बैठा दिया, लकड़ी में बैठाएंगे तो नीचे वाला जो सैप है वो ख़राब नहीं होगा, बढ़िया से आप बैठा सकते हो। नहीं तो आप लोहे के ऊपर बैठाओगे तो बैरिंग का जो बाहर वाला सैप है ना वो थोड़ा मुड़ जाएगा, तो बैरिंग जब आप खोलोगे तो खोल नहीं पाओगे, फिर से आपको काटना पड़ेगा। तो हम छोटे बड़े गलती कर देते हैं, गलती करने से क्या होता, मशीन ख़राब हो जाता। मशीन तो बढ़िया कंपनी ने देता है, जो repair करता है वो गलत कर देता है, वो गलती का सज़ा जिसका मशीन है उसको मिलता है, उसको तो कुछ भी नहीं होता, वो काम करेगा पैसा ले लेगा। हर कोई ऐसा करता है। मैं भी पहले पहले किया था, जो काम देखा था वही सीखा था। उसके बाद मैं सोचा ऐसे नहीं करना है तो बढ़िया से काम करेंगे, जो भी दिक्कत है उसको फेस करेंगे, कुछ भी हम गड़बड़ करते हैं तो उसको भी देखेंगे, उसके बाद हम उसको जो सही तरीका है उसको ऐसे खोलेंगे तो बढ़िया से रहेगा। तो ऐसे करके बहुत दिन से काम कर रहा हूँ। मैंने सोचा तो आप लोगों को भी सही जो तरीका है वो सिखा देंगे तो आप बढ़िया से काम कर पाओगे। तो इसीलिए मैं जो भी काम होता है वो बढ़िया से करने की कोशिश करता हूँ, आप लोगों को सिखाने की भी कोशिश करता हूँ। तो आप बढ़िया से काम सीखोगे तो बढ़िया से काम करके देंगे, जिसको काम करके दोगे वो भी बढ़िया से काम कर पाएगा। मेरा जो उद्देश्य है, आप बढ़िया से काम करके किसी को दो तो आपको बहुत सारे प्यार मिलेंगे। आप थोड़ा इसमें ग्रीसिंग कम करना, ज़्यादा ग्रीस नहीं करना है। गियर बॉक्स में थोड़ा जितना आपको ज़रूरत होता है उसी ग्रीस करना। इसमें भी ज़्यादा भी ग्रीस कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्यों इसके जो पीछे वाला जहाँ से हम लॉक पकड़ के उसको खोलते हैं ना, वो खुला हुआ है, खुला हुआ रहता है, तो उसमें बाहर ग्रीस जो है ना बाहर निकल जाएगा। तो आप ज़्यादा ग्रीस कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो फिर भी आपको ग्रीस ज़्यादा नहीं करना है, आपको जितना ज़रूरत है उसी हिसाब से आप ग्रीस करना, थोड़ा ग्रीसिंग कर लेना, उसके बाद बढ़िया से फिटिंग कर लेना।
हम आपको फिटिंग करके भी दिखाते हैं कैसे आप फिटिंग कर सकते हो बढ़िया से। ग्रीस आपको ग्रीसिंग करने के बाद बैरिंग बढ़िया से फिटिंग करने के बाद आपको घुमा के देखना है बढ़िया से वो मूव करेगा नहीं कर रहा। मूव बढ़िया से नहीं करेगा तो मतलब आपका सैप टेढ़ा हो गया, मतलब सैप मतलब आर्मेचर का जो सैप्ट है वो टेढ़ा हो जाएगा तो बढ़िया से मूव नहीं करेगा, तो आपको आर्मेचर को फेंकना पड़ेगा। तो आपको उस भी पहले देख लेंगे, देख लेने के बाद आप उसको बढ़िया से घुमा के देखना, बढ़िया से घूमेगा तो उसके बाद आप कार्बन डालने के बाद फिटिंग करके देखना। उसमें था साउंड जो है ना, थोड़ा साउंड करेगा तो कोई भी दिक्कत नहीं है। मशीन बहुत दिन से चल रहा है, साउंड थोड़ा भी होगा तो चल जाएगा। जितना दिन आर्मेचर चलेगा उसको चला लेंगे, बाद में उसको आर्मेचर नहीं, उसको आर्मेचर साथ का गियर भी है उसको फेंकना है। इसका जो स्पैंडल है वो भी ख़राब हो गया, तो हम उसको बोलेंगे आप मशीन बढ़िया से हम repair कर दिए तो आपको जितना दिन चल रहा है चला लीजिए। जब इसको चेंज करना है तो आपको आर्मेचर, गियर, स्पैंडल तीनों चीज़ चेंज करना है। और तीनों चीज़ मार्केट में मिल जाएंगे। स्पैंडल कम मिलते हैं तो हम उसको ऑर्डर देंगे, ऑर्डर देने के बाद जब आ जाएंगे आपको चेंज करके देंगे। देखिए पीछे साइड से वो घुमा नहीं पा रहे थे, सामने से घूम रहा है, मतलब मशीन बहुत ही बढ़िया है। पीछे से घुमाने से घूम नहीं रहा कि वो अंदर से चल से उसको जो गियर है ना, गियर का जो सेटिंग है थोड़ा सामने से है। नया जब रहता है दोनों साइड में घूमते हैं बढ़िया से। उसके बाद हम इसमें फिटिंग कर लेंगे। आप जो भी काम करते हो बढ़िया से करना, बढ़िया से काम करोगे तो आपको काम सिखाने का मतलब जो है ना, तो आप बढ़िया से काम सीखोगे तो बढ़िया से काम करके देंगे। और जो काम करते हैं उसको बढ़िया से काम कर देंगे, वो भी बढ़िया से काम कर पाएगा। तो देखो आप किसी को भी बढ़िया से काम कर देना, आपको ढेर सारा प्यार मिलेगा। तो जो प्यार से आपको खुशी मिलेगा वो खुशी आपको भी मिलना चाहिए। और किसी को भी दुख भी आपको कष्ट भी देना नहीं चाहिए। आप किसी का मशीन ख़राब कर दिया मतलब उसको बहुत कष्ट होता है, तो वो कष्ट को कम करने के लिए मैं आप लोगों को सभी से जो काम करने का सही तरीका ना वो सिखा रहा हूँ।
हम जब भी काम करते हैं, कुछ ना कुछ उल्टे सीधे काम हो जाता है। मेरे से भी गलती होता है तो आपको बताया, गलती होने से भरपाई तो कर देता है, जिसका सामान है बहुत दिन से उसको यूज़ कर रहा है, उसमें दुख होता है। मेरा बहुत दिन से सामान चल रहा था, किसी ने उसको repair किया, उसको तोड़ दिया, तो जो दुख है वो उसको मन में रह जाता है। तो जब भी उसको याद आएगा तो आपके बारे में उल्टे सीधे बातें करेंगे, तो वो भी आपको करना नहीं है। तो आपके लिए वो क्यों उल्टा सीधे बात करे? आपका थोड़ा सा छोटा काम किया, अपना गलती भी कर दिया मानो, तो आपका गलती का सज़ा वो सुबह से शाम तक देता ही रहेगा। मेरे पास hitachi कंपनी का ओरिजिनल कार्बन नहीं है, तो मेरे पास दो अलग अलग कार्बन है, तो हम उसको निकाल रहे हैं। चाइनीज़ वाला कुछ कार्बन है, देखिए यूरी कंपनी का कार्बन है और यूरिका कंपनी का दो कार्बन है, तो दो एक ही कार्बन है। ये ग्यारह किलो जो हमारे मशीन है उन्हीं का कार्बन है। तो ये कार्बन हम नया आर्मेचर में फिटिंग करते हैं, बहुत बढ़िया चलता है। इसका प्राइस थोड़ा कम है, तीस चालीस नहीं तो पचास होगा, मुझे पता नहीं है, उसको देखना पड़ेगा। तो इसी कार्बन को अभी इसमें फिटिंग करेंगे। देखो चलाने के लिए इसको फिटिंग करेंगे, उसको टेस्टिंग हो जाने के बाद हमको उसको खोल लेंगे और जिसका का मशीन है उसको बोलेंगे आपका ओरिजिनल जो hitachi कंपनी का कार्बन है मार्केट से ख़रीद के आप उसको फिटिंग कर लेना, तो आपके मशीन बढ़िया से चलेगा। आप दस साल से चला रहे हो, आर्मेचर कुछ भी नहीं हुआ है ओरिजिनल कार्बन डालने से, तो मेरा जो कार्बन है वो डालने से ख़राब हो जाएगा, तो आप मेरे को बोलोगे आप कार में आर का कार्बन डालने से मेरा आर्मेचर जल गया, तो आप मार्केट से ख़रीद के कार्बन उसमें यूज़ कर लेना। मेरे पास जो कार्बन था उसी से उस कार्बन को हम मशीन में सेट करके आपको चला के दिखा दिया, मशीन बढ़िया से चल रहा है। मैं कार्बन एक साइड का फिटिंग कर लिया, दूसरे साइड का कार्बन फिटिंग हो नहीं रहा है, दूसरे साइड में जाके करना पड़ रहा है। ये जो मशीन का कार्बन है ना, हम बॉस कंपनी का कार्बन ज़्यादा यूज़ करते हैं, hitachi कंपनी से बढ़िया होता है। बॉस कंपनी का कार्बन, बॉस कंपनी में ऐसे स्प्रिंग वाला कार्बन नहीं सेट होता है, स्किल कंपनी में एक कार्बन आता है, बॉस कंपनी का है। वो जो आपको powertools बता था ना, powertools and solution, वहाँ से ख़रीद के लेके आते हैं। वो carbon G ten S S two, G ten S S S F जो भी मशीन है उसमें फिट करते हैं। आपको मशीन में स्पार्क नहीं दिखाई दे रहा है।
मशीन का साउंड थोड़ा चेंज हो जाता है ऐसे। तो देखो, बहुत दिन से चला रहा था, उसमें ग्रीस भी नहीं किया, बैरिंग भी ख़राब था, तो हम ठोक के भी खोले हैं, तो मुझे पता नहीं उसमें बैंड हुआ कि नहीं हुआ। फिर भी वो मशीन बहुत दिन से चलता है, ग्रीस नहीं करते तो फिर भी उसमें साउंड करते हैं। मशीन बढ़िया से चलेगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। और उसमें बैंड व टेढ़ा हो जाएगा तो हम जब भी घुमा रहे थे वो बढ़िया से मूव नहीं करेगा, तो ऐसे कुछ नहीं हुआ है। गियर बहुत दिन से ग्रीस नहीं था, वो ऐसे चला है, इसलिए वजह से साउंड ज़्यादा हो रहा है। और एक चीज़, आ, हम जब भी उसमें नया बैरिंग फिटिंग करेंगे, उसका जब फिटिंग है ना, वो पहले जैसा नहीं रहेगा, वो भी थोड़ा बहुत अलग होगा, इसलिए साउंड ज़्यादा करेगा। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसा लगा मेरा वीडियो।